लंपी बीमारी लंपी वाइरस ये पाकिस्तान से हिंदुस्तान की सीमांत प्रदेशों में तो लाखों गोवन्शों की मृत्य उड़ी है इससे और सनातन धर्म का सबसे बड़ा कोई जीवन्त प्रती का है तो गोमाता है और इसकी भी जाच होनी चाहिए कि ये वाइरस कहीं म गॉर्मेंट वैक्सिनेशन आदिका प्रबंदत तो करी रही है जो हमारे परंपरागत तरीके थे अलवेरा, खल्दी, मुल्तानी मिट्टी और नीम इससे प्रशों को लेप लगा करके और अलवेरा, गिलोई, तुलसी, अशोगंधा और एकम कायकल, क्वाथ और इस तरह की चीजे बनाते हैं, जो शरीर के शुद्धी करण के साथ, उसके शशक्ती करण की इम्मिनिटी की पाउर को बढ़ाते हैं, वह लंपी बिमारी के लिए अचू काम कर रहा है, अभी यद्देपी पशों के मरने की जो दर है, वो कम हुई है, लेकिन अभी भी यह जरूरी है, जिस तरह से गयों को फोड़े होकर के जो फूट रहे हैं, वो बहुत दर्दनाक है, उसमें इन चीजों से जरूर मदद मिलेगी, बाकि इस पर हम रिश्रस्त कर रहे हैं, हमारी पियार आई के, महरा जी इसमें मुसम चेंज हो रहा है, और डाइग को दबाव कर खाया है, ब निनमारी आई को एक नाचें आई कर देया है, और गारदी को बादी आज़ अनुलिकु पुर्जाने इस बहुत दर्दनाक है, और या जो फुक्तित पहुत दिया है और फर्स जर्वेशन में एक लाख들 करोर का कामराजिय कहाँ थे बारतियृकों क्यों क्यों से उस्जानी तोड़े दूरो जाओगा जाओगा अरुण जी लेरू नामाराच। को जाओगा जाओगा ह conscious जाओगी जाओगगा एग जाओगे पूल जाओगा जाओगा चाल जोगे एगो प्रेवर को जाओगा है का उत्साहिएएटो पूरे देश में पूरे देश में समान नागरिक सहिता की पात पिछले आजादी के 75 वर्षों से चल रही थी और उसको मूर्त रूप देने का काम उत्राखंड सरकार में किया यहां पर जिस तरह से धरम परिवर्तन का काम चल रहा था अवईध तरीके से अनवैतिक तरीके से एसमधानिक तरीके से वो उत्राखंड के लिए चिंता का विसेता यहां सीमानत प्रदेश है देव भूमी है हरिद्वार महातीर्थ के अलावा गंगोत्री अमनोत्री बंद्री के दार्थ के साथ साथ उत्राखंड दुनिया की आज आध्यात्मिक राजधानी है और ऐसे प्रदेश में जिस प्रकार से यहां पर मजभी उनमाद और कुछ अलग प्रकार के मनसू भी पाले बैठे लोग गलत गत्विधिया कर रहे थे उनका जैसी मुख्यमंत्री को पता लगा तो उन्होंने मदर्शों की जाच कादिश दिया जो सही कर रहे है उनको डरने के आवश्यक्ता नहीं और जो गलत कर रहे उनको तो डरना ही चाहिए अधिया आज से तीस साल पहले जब मैं हरिद्वार आया था और उत्राखंड में मेरी कहता हूं जन्मभूमी तो हरियाना है लेकिन अध्यात में जन्मभूमी मेरी उत्राखंड और गमोत्री है मैं यहां देखा किसी भी तरह का इसलामिक उन्माद नहीं था अब यहां पर जो इसलामिक उन्माद और उसमें फिर धर्म परिवर्तन और पूरे इस देव भूमी को कुछ लोग कुछ सी तरीकी से दुशित करने का प्रयास कर रहे हैं वहां बहुत चिंता का विशह है और वो निदनी है गुरुजी लंपे विमारी से पूरा देश परसान है इस समय गव माता जो है गिलोई एलवेरा वेटग्रास अनार और पपीते के पत्तों का रस और किसी को बकरी का दूद मिल जाया है फिर तो आदमी की तीन से साथ दिन में 100% डिकवरी हो जाती है और जिन दोगों ने जो मैंने पंचामरित बताया अभी गिलोई और पपीते के पतों का रसाधी जिसने इसका स्यवन कर लिया पांच-दस हजार पर भी प्लेट लेट पहुंच गये थे तो वापस एक दो लाख पर होगे और एक भी विक्ति की मौत नहीं लंपी बीमारी लंपी वा है तो गोमाता है और इसकी भी जाच होनी चाहिए कि यह वाइरेस कहीं मैनमेड तो नहीं है और यह साजिस के तहट तो हिंदुस्तान में भी फैलाया गया और जहां तक इसके उपचार का प्रश्ण है गोवर्मेंट वेक्सिनेशन आदिका प्रबंत तो करी रही है जो हमार अलिवेरा, गिलोई, तुलसी, अशोगंधा और एकम कायकल, क्वाथ और इस तरह की चीज़े बनाते हैं जो शरीर के शुद्धी करण के साथ उसके शशक्ती करण की इमनिटी की पाउर को बढ़ाते हैं वह लंपी बिमारी के लिए अचू काम कर रहा है अभी यद्देपी पशों के मरने की तो दर है, वो कम हुई है, लेकिन अभी भी यह जरूरी है, त्योंकि जिस तरह से गयों को फोड़े होकर के तो फूट रहे हैं, वो बहुत दर्दनाक है, उसमें इन चीज़ों से जरूर मदद मिलेगी, बाकि इस पर हम रिशास्त कर रहे हैं हमारे प्यार अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं, तो हमारे पेज को लाइक करें